Hello student, good morning to all. Our today's topic is force are due to an interaction. आज हम पढ़ेंगे कि जो फोर्सेस होते हैं वो interaction की वजह से लगते हैं। जैसे देखो ये पर्सन है, ये एक कार चला रहा है, तो अगर मान लो उसकी कार रुक गई है तो ये पर्सन जो पीछे खड़ा है वो ये सोच रहा है कि मैं इसको पुश कर दूँ, इसको धक्का लगा दूँ ताकि ये कार स्टार्ट हो जाए। तो अगर इसको, इस कार को स्टार्ट करना है, आगे की तरफ बढ़ाना है, पुश करना है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, अपनी इस हैंड से इसको पुश करना पड़ेगा। इसके पास और कोई अनदर कोई ऑप्शन ही नहीं है। या फिर अपनी लेग से इसको पुश करना पड़ेगा, या फिर अपनी पूरी बॉडी से उसको पुश करना पड़ेगा, तभी वो आगे की तरफ बढ़ेगी ना। देखो इस कंडीशन में, इसमें देखो ये क्या दिखा रहे हैं, a car begin push by a man. तो ये ये पर्सन क्या है, इस पर पुश करना स्टार्ट कर देता है, तो ये आगे की तरफ बढ़ जाती है, है ना। ये देखो दोनों गर्ल्स क्या कर रही हैं, हु इज़ पुशिंग होम, या इसमें समझ नहीं आ रहा ना कि कौन किसको धक्का लगा रहा है। ये लड़की इसको धक्का लगा रही है, ये इसको धक्का लगा रही है ना। और इस कंडीशन में देखो हु इज़ पुलिंग होम, कौन किसको पुल कर रहा है। पुल मतलब खींचना, ये जो लड़की है ये इसको खींच रही है, ये जो लड़की है ये इसको खींच रही है, है ना। और इसमें ये क्या कर रहा है, इस वाली सिचुएशन में हु इज़ पुलिंग होम, ये जो पर्सन है ये इस बलद को अपनी तरफ खींच रहा है, और जो ये है बुल है ये इस पर्सन को अपनी तरफ खींच रहा है। तो इसमें इस सारी सिचुएशन में हमको क्या दिखाया हुआ है कि किसी भी चीज़ के ऊपर फोर्स लगाने के लिए उसके साथ कांटेक्ट बनाना ज़रूरी है। मतलब अगर आपने किसी चीज़ को खींचना है या किसी चीज़ को पुश करना है तो एक ऑब्जेक्ट और एक पर्सन ज़रूरी है, है ना। जैसे मान लो अगर मैंने किसी बॉक्स को पुश करना है तो एक मैं होंगी और एक बॉक्स होएगा, है ना। इसी तरह से कोई भी एक दो जने मिलके एक चीज़ के ऊपर धक्का लगाएँगे या एक चीज़ को खींचेंगे, ठीक है। From these example we can infer that at least two objects must interact for force to come into play. Thus, an interaction of an object with another object result in the force between two objects. Just देखो इस सिचुएशन में क्या है, इसमें एक बहुत बड़ा वुडन का बॉक्स है, इसके ऊपर ये दोनों पर्सन्स जो हैं ये फोर्स लगा रहे हैं, है ना। और ये देखो ये सिचुएशन क्या है, एक स्टूडेंट यहाँ से फोर्स लगा रहा है, इसको पुश कर रहा है, और एक स्टूडेंट यहाँ से फोर्स लगा रहा है। Two friends pushing a heavy load, एक बहुत हैवी लोड है उसको टू फ्रेंड्स पुश कर रहे हैं इन द सेम डायरेक्शन. ये देखो इसमें सेम डायरेक्शन में कर रहे हैं ना, दोनों एक तरफ खड़े हैं और सेम डायरेक्शन में आगे की तरफ इस तरफ मूव करेगा ये बॉक्स। अगर बेटा यहाँ पे ये दोनों स्टूडेंट्स अलग अलग डायरेक्शन में खड़े हैं तो ये बॉक्स मूव नहीं करेगा, ये बॉक्स यहीं पे ही रहेगा, क्योंकि जितना फोर्स ये यहाँ से लगा रहा है उतना फोर्स ये यहाँ से लगा रहा है इन द अपोजिट डायरेक्शन. और इसमें देखो the rope may not move if the two teams pull at with equal force. देखो यहाँ पे ये इक्वल फोर्स लगा रहे हैं, ये भी, ये जो लड़की है और इसके पीछे जितने भी स्टूडेंट्स हैं और ये जो बॉय खड़ा है इसके पीछे जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ये दोनों अपने अपने तरफ पुल कर रहे हैं इस रस्सी को।
देखो the rope may not move, rope बिल्कुल मूव नहीं करेगी if the two teams pull at with equal force. अगर ये वाली टीम ने भी इतना ही फोर्स लगाया जितना ये वाली टीम फोर्स लगा रही है तो ये रोप बिल्कुल भी मूवमेंट शो नहीं करेगी। Some time the rope simply does not move. It is not similar the situation in the figure. The team that pulls harder, that is applies a larger force, finally wins the game. अब जो टीम ज़्यादा फोर्स लगाएगी अपनी तरफ वो टीम विनिंग विनर टीम होती है, है ना। ये टग ऑफ वार गेम दिखाई हुई है इन्होंने। तो हमने क्या, इनका क्या कहने का मतलब है कि जो ज़्यादा फोर्स लगाएगा वो विन करेगा, मीन्स सारा लोड उस तरफ आ जाएगा जिस तरफ फोर्स लगेगा। What do these example suggested about the nature of force? Forces applied on an object in the same direction add to another. देखो ये सेम डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं तो ये एक दूसरे के फोर्स को ऐड कर रहे हैं। मान लो ये टेन न्यूटन का फोर्स लगा रहा है, ये भी पर्सन टेन न्यूटन का फोर्स लगा रहा है, तो दोनों स्टूडेंट मिलके इसके ऊपर ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, तो ये चीज़ एक जगह से दूसरी जगह पे खिसक जाएगी, लेकिन ये अपनी जगह से मूवमेंट शो नहीं करेगी क्योंकि टेन न्यूटन का यही फोर्स लगा रहा है, ये भी टेन न्यूटन का फोर्स लगा रहा है, तो ten plus ten minus ten क्या हो जाएगा, प्लस माइनस मीन्स कैंसिल हो जाएंगे, दोनों फोर्स एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। अब देखो, if the two forces act, act in the opposite direction on an object, the net force act on it is the difference between the two forces. What do you observe in the activity 11.2? ये 11.2 एक्टिविटी है। देखो this activity 11.2, this activity is 11.2. 11.2 activity जो है इसमें क्या है, ये पर्सन इसको फोर्स लगा रहा है तो ये अपना एक, एक फोर्स लगा रहा है और इससे ये चीज़ आगे बढ़ रही है। लेकिन eleven, when both of were pushing the heavy box from the opposite direction, अब देखो इसमें ये क्या कर रहे हैं 11.4 में ये दोनों आपस में ही इध-, इधर से जितना ये फोर्स लगा रहा है उधर से उतना ये फोर्स लगा रहा है, ठीक है। अब हमने इसको माइनस कर देना है तो रिजल्ट इसका जीरो आएगा, कोई रिजल्ट नहीं होता, ये बॉक्स यहीं पे पड़ा रहेगा, ठीक है। What did you observe in the activity when both of you were pushing the heavy box from the opposite direction? Recall that is the tug of war when two teams play pull equally hard, the rope does not move in any direction. अगर टू टीम्स इक्वली एक दूसरे की तरफ खींचेंगी किसी चीज़ को, रोप को, तो कुछ भी डायरेक्शन में मूवमेंट नहीं होगी।
So we learn that a force could be larger or smaller than the another. The strength of the force is usually express by its magnitude. जो स्ट्रेंथ है फोर्स की वो उसके मैग्नीट्यूड से पता चलती है। We have also to specify the direction in which the force act. Also we, if the direction or the magnitude of the applied force change, its effect also change. अगर हम डायरेक्शन या फिर मैग्नीट्यूड क्या होता है, अगर डायरेक्शन चेंज करेंगे अप्लाइड फोर्स की तो उसका जो अफेक्ट है वो भी चेंज हो जाएगा विद the direction. इसके बाद हम ये पढ़ेंगे in general more than one force may be acting on another object. However the effect on the object is due to the net force acting on it. जो इसका मूवमेंट चेंज होगा, जो इसकी डायरेक्शन चेंज होगी, वो नेट फोर्स के अकॉर्डिंग चेंज होती है, ना कि जब दोनों एक दूसरे के आमने सामने फोर्स लगाएंगे तब इसकी डायरेक्शन चेंज होगी। मतलब ये दोनों फोर्सेस ऐड हो जाएंगे और ये दोनों फोर्सेस क्या होती हैं, कैंसिल हो जाते हैं। ओके, कल हम पढ़ेंगे a force can change the state of motion. जो फोर्स है वो किसी के भी स्टेट ऑफ मोशन को चेंज कर सकता है। Okay student, bye bye, thank you.